दोस्तो नभ्य के दसक में कुछ ऐसी फिल्में आई थी जिनके लगबग एक या दो गाने इतने अच्छे थे इतने प्यारे थे कि दिल को छू जाते थे तो आज के वीडियो में भी आपको मैं कैसी फिल्म का मुजिकल टेलर सुनाने वाला हूं जिसके एक दो गाने इतने आउज में और यह गाना और सुना होगा मैं कपड़े बदल करके जाओं कहां कुमार सानु जी की आवाज में तो यह गाने दो इस फिल्म में इतने अच्छे थे कि लगबग आपको उस जमाने में कहीं कहीं पर सुनने को मिल जाया करते थे तो आज की वीडियो में भी हम इस सुनोगे तो आपको लगया के बाकई में गाना बहुती प्यारा था तो आज की वीडियो में हम इसी फिल्म का सुनेंगे म्यूजिकल टेलर जिससे पुरानी भूली विश्री यात है जरूरी ताजा हो जाएंगी तो चलिए इस कैसिट को लगाते हैं हमारे कैसिट प्लेयर म जाएंगी तो चाटी क्या आप जानते हैं यह आवास किसकी है किसकी अपैचे इंडियन ओ येस फ्कूर्स आप जरह यह कीत सुनिए जिसमें बताईए बपी लाहरी के साथ कौन है यह दूसरी आवास तो आप ही बताईए ठीक है बताता हूं बपी लाहरी के साथ हैं बोई जोच बोई जोच बपी लाहरी के मुजिक डिरेक्शन में पहली बार दू इंटरनेशनल सिंगिंग सेंसेशन अपैचे इंडियन और बोई जोच एक ही फिल्म में गाते भी हैं लव स्टोरी 98 जिसका कसेत वी बिगर्स लव स्टोरी 98 चुनलिया है लाखो में जिसे आपकी वो सूरत सानी रेमा ओट्यो प्राइबट लेमिटेट के बैनर पर निर्माता और संगीतकार बपी लाहरी के पेशकाश है यह लव स्टोरी 98 लव स्टोरी 98 उन दिलू के कहनी जिन्हे वक्त ने खावती और संगीतनी मरहम मैं कपड़े बदल के जाओं कहां मैं खुद को सजाओं किसके जुनलिया है लाखो में जिसे आपकी वो सूरत है बपी लाहरी के सुरीवे निर्मान और इनायत शेख की जवा डिरेक्शन में फिल्म लव स्टोरी 98 की रोमेंटिक सितारे हैं बंगाल की सजीली धर्कन शताबती रॉय जिसका दिल जीतने की कोशिश करता है हैंसम सिधार्थ धवन और इस कोशिश में मदद कती हैं बपी लाहरी की धोने